पितृपक्ष का प्रारंभ भाद्रपद पूर्णिमा से होता है, जो आश्विन अमावस्या तक 16 दिनों तक चलता है। इस साल पितृपक्ष 29 सितंबर दिन शुक्रवार से प्रारंभ हो रहा है। पितृपक्ष में पितरों के तर्पण, दान, श्राद्ध, पिंडदान आदि कर्म करते हैं। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि पितृपक्ष में बड़े संकेत देने वाले उन चार जीवों के बारे में पहला जीव कौआ। यदि आपने अपने पितरों के लिए भोजन का अंश निकाला है और कौआ आकर उसे खा लेता है तो समझ लीजिए कि वह भोजन आपके पितरों को प्राप्त हो गया। दूसरा जीव, गाय। पितृपक्ष के समय में आप गाय के लिए भोजन निकालते हैं और वह उसे खा लेती है तो वह पितरों को प्राप्त हो जाता है। तीसरा जीव कुत्ता। पितृपक्ष में पितरों तक भोजन पहुंचाने के लिए उनकी तिथि पर खाने का कुछ अंश कुत्ते को खिलाया जाता है, इससे पितरों की आत्मतृप्त होती है। चौथा जीव चींटी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चींटियों के माध्यम से वह भोजन पितर प्राप्त करके तृप्त होते हैं। ऐसी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें।